घुरूझ बिस्मिल्लायर मनु गाहिं इस वीडियो के अंदर में आपको प्रेजेंट करता हूँ किस तरीके से हम अपनी जो डिलिफरी से हम को मैनेज कर सकते हैं multiple deliveries के against single invoicing जो है वो किस तरीके से हम maintain कर सकते हैं तो पहले हम कोई sale order जो है वो create करते हैं let's say 3M surgical का ही हम एक sale order generate करें और हमारे पास item है gta जी हमारे पास product है quantity हम 10 कर रहे हैं और उसके बाद जो pricing है प्राइसिंग लेट से हम 50 और पीके आग यहां पर हम mention कर सेफ करेंगे सेफ करने के बाद confirm sale यह हमने confirm sale कर दिया inventory के तो अगर हम रूट करते हैं inventory के अंदर हमारे पास delivery orders है वो material waiting के अंदर material waiting के अंदर हमारे पास यह 3M surgical यह हमारे पास material waiting के अंदर है 10 demand है initially हम एक delivery जो है वो generate करते हैं delivery और lot number हम 8 ही mention करते हैं two quantities हम deliver करते हैं and then validate validate के ओपर हम back order जो है वो create करते हैं create back order तो यह एक delivery हम generate कर चुक है delivery generate करने के बाद हमारे पास delivery delivery is related create invoice भी हमारे पास यह हो रहा है create invoice भी हमारे पास आ चुक है उसके बाद हम हमारे पास back order भी जनरेट हो चुक है यह दो back order अब एस को प्रेस किया तो यह eight remaining है हम कुछ quantity जो है इसकी मजीद deliver करते हैं and lot हमने select किया eight and three more deliveries confirm and then validate validate के ओपर create back order तो यह मजीद back order जनरेट कर दिया है अगर हम sale order को view करते हैं sale order के अंदर 0033 तो यहां पर देखें तीन delivery उसकी बन चुकी है जब delivery के ओपर click करेंगे तो यहां पर हमारे पास delivery है 37 delivery बनी है हमारे पास और back order 37 का 38 और 38 से हमने back order generate की है 39 तो यह तीन delivery है हमारे पास इस वकत और यह दो जो है हम इनको done कर चुके हैं एक delivery हमारी waiting के अंदर है जो delivery हम done कर चुके हैं इसको select करने के बाद action के अंदर हम create invoice कर रहे हैं and then create invoice okay fully invoice का हमारे पास status आ चुके है so 023 के उपर हम click करते हैं तो यहां पर हमारे पास one invoice भी आ चुका है अगर हम one invoice के उपर click करते हैं तो यहां पर देखें के delivery order number दो delivery order हमारे आ रहे हैं और three quantity and two quantity तीन और पांच दो हमने delivery दी हैं यह पांच हमारे पास quantities आ चुकी है यह delivery generate हो चुकी है thank you very much